जमू कश्मीर पुलिस ने गट साथ फरवरी को श्रिनगर में पंजाब के श्रमिकों की हत्या में शामिल एक आतंगवादी को गिरफतार किया है श्रिनगर में ADGP कश्मीर विजे कुमार और IGP कश्मीर B के बिदरी ने पत्रकार वारता में इसकी जानकारी दी ADGP कश्मीर विजे कुमार ने कहा कि पंजाब के श्रमिकों की हत्या में शामिल आतंगवादी आदिल मंजूर को आतंग की हमले में शामिल होने के आरोप में गिरफतार कर दिया गया है और उससे हमले में इस्तेमाल किया गया एक हत्यार भी भरामत किया है आपको बता दे कि पिछले हाफते बुदवार शाम को पंजाब के अमरित सर के रहने वाले 31 वर्षिय अमरितपाल सिंग की श्रिनगर के शहीद गुंज इलाके में आतंगवादियों ने गोली मार कर हत्या कर दी थी इस आतंगवादी हमले में अमरितपाल सिंग का सहयोगी 25 वर्षिय रोहित मसी घंबी रूप से घायल हो गया था और हमले के अगले दिन गुरुवार की सुभा इलाज के दोरान उसने भी हस्पताल में दम तोड़ दिया था इस आतंगवादी हमले के बाद कश्मीट घाटी में विरोध परदर्शन और शान्ती मार्च हुए और लोगों ने आतंगवाद के खिलाफ एकजुट होकर इस रक्तपात को समाप्त करने की मांग की थी वहीं पुलिस ने एक हफते से भी कम समय में आतंगवादी को गिरफतार करके आतंग की हमले को सुलजाने में बड़ी सफलता हासिल की है इसमें कहने की बात यहां कि अमरिक पाल रोहित यहां पर कारपेंटर और वुल्वर की काम से वाबास्ता थे और अपने घर से उसी दिन अपने यहां पर जो उनका बेड़ा था शहीद गंड में उसकी और वापस आ रहे थे तो इसी सिलसले में इसके बाद यह दोनों जो है श्री नगर पुलिस ने काफी मुस्तेदी से और प्रोफेशनल तरीके से इसमें एक तीम का गठन किया गया फील्ड और टेक्निकल एनालेसिस किया गया जिसमें काफी महनत कई और उस दोरान काफी क्लिंचिंग एविडेंस उनके पेशरफ्त हुए और इन क्लिंचिंग एविडेंस के आधार पे इन्होंने कुछ सस्पेक्ट्स राउंड अप करे इसी असना में जो में कल्प्रिट ह इसमें जो इन्वाल्ड है जिसका नाम है आदिल मंजूर लंगू जो कि जालडगर स्री नगर का ही रहने वाला है उसका रोल उजागर हुआ और ट्लिंचिंग एविडेंस के आधार पे उसको अरेस्ट किया गया इसमें जो है यह में सिस्पेक्ट जो था जो कि में अक्यू इसमें जो कि इसमें ने एक श्री नगर में एक स्वेश्या इंवेस्टिगेशन टीम का दखन किया गया है और वो इस इन्वेस्टिगेशन को मुस्तहदी से अंजाम ला रही है और हमें आशा है कि इसने शीगर जल से जल इसको केस को चार्शीट करेंगे इसमें मैं आप लोगों से दो पॉइंट है बोलना चाहूंगा जो इस टेकर मोगिल को यहां पर लगों को डिल्राइज करके बढ़ती कराता है ऐसे हैंडलर को पाकिस्तान को हो जब वर्ड को किसी कोना में उसको हम लोग प्रफेशली धंग से कानून तोरकर लाएंगे यहां दूसरी पॉइंट है जिए मैं यहां के अवाम से खासो के पैरेंट से अपील करता हूं और टीचर कम्यूटी से अपील करता हूं कि आपके अगर कोई इसे लरके लगता है कमेज वाले जो सोचल मेडिया के थूरू रेटिकराइज हो रहा है उनका बेहवेर्ट पैटरन और दूसरी करता है तो पुलीस को बता है और अपना विखा लगे है क्योंकि इस टैप के घरवाले को पता निचलता है तीचर को पता मीं चलता है और बात बैद में जाकर इंसिजेंट करता है आज के जमाना में डीचल वर्ड में उसको बच बच रहना मुश्किल है हम दो हैं करके आ रहा है इसको भी किया है आगे भी इंजियर्टों को बस्ट करेंगी और हार साथ प्रेंस्बल दिया जाएगा है को कोड के थुरू इसलिए मैं प्रेंट से फिर अपील करता है एक बाद अपने बच्चों पर घ्यान रखे सोसल मीडिया तुरू क्या करा मैं करा इसको देखिये उनका बुत्य है और टीछर्श का बुटी है कि प्द्चाइब करते है कभी कबी होता है कि दस मोड़िल काम कर रहा है उसको पकड़ लेते हैं तो तीम मिस हो जाता जिसका पता मिल्गा हमगों का ये प्रुफेशन हजार है ऐसे मोड़ियर्ट करने में कामया हुज यह सिंगल मॉडल के ताट के आ गया था लेकिन पुलिस अभी बहुत सब्सक्राइब कर रही है इसी चलते प्रिवेंटिव मेलर हम ले पाते हैं एसे रेंट को रोख पाते हैं और उस मॉडल जो काम करें इस पामदा की शेयर ने कर सकते हैं इसे देखे पुलिस की प्रोफिशलिजम में उनका हाड वर्क इसी से डिक्रेट होता है कि की स्तां से जल्दी इसको क्रेक्ट कर लिया है मैंने आपको पहले भी कर चुका है कि अगर कहीं पर डिपेंड मोडल काम करता है तो पुलिस बहुत को रोख पाते हैं बहुत को पकरबाते हैं एक दू स्क्रीप हो जाता है यह प्रोफेसर हजार है वही मोडल वाले इंसिदेंट करने मे हैं काम्याव जाते हैं इसमें वही हुआ है देकि फिर भी आप देखिए कि कितना सा इसको जल्दी टाइफ पा इसको सॉल्द किया गया है जहां तक प्रिवेस इंसिदेंट हुआ था जिसमें हमारे एक पुलिश ही दो गए थे लिमना साड में उसको सुमेंगर पुलिश न नहीं मिलके उसमें दो गया बहुत समय लीड मिला है ताम भी सेर निकाता है जो इसको सॉल्द कर लेगा है यह आप से सिर गया जाएगा जहां ता आपने बोला कि जो सही बात है इस निगर सिटी में एक मौने लोकल ट्रीश बचे है